हाई फ्रेंट्स मैं हूँ रेखा और रेखा दैणियन मॉम में आप सभी का स्वागत है कैसे हैं आप सब आए होप बिलकुल अच्छे फ्रेंट्स आज हम आपके लेके आया है इस्ट्रेट स्टाइल मसाला मैगी बनाने में बहुत ही आसान है और बच्चों की तो बहुत ही ज पानी को हम बाद में निकाल देंगे पानी हलका सा गरम हो चुका है अब हम इसमें डाल देंगे लगबख 2 पैकेट के असपास मैगी बॉल होने देंगे मैगी हमारी बॉल हो चुकी है गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और पानी को हम छान लेंगे मैगी को हम छान लिया है और अब हमने वापस कड़ा ही ले लिए है अब हम इसमें डाल देंगे लगबग 1-2 चमच रिफाइंड ओईल गरम हो चुका है सबसे पहले हम डाल देंगे एक बारी कटीवी हरी मिट्च साथ हमने आप एक बारी कटावा प्यास डाल दिया है अब हम डाल देंगे लगबग 2 चमच के असपास बारी कटीवी हरी शिमला मिट्च आप चाहें तो डालें वर्ना इसकिप कर दें साथ हमने डाल दिया है एक बारी कटावा टमाटर टमाटर को हमें बहुत जादा नहीं पकाना है साथ ही हम डाल देंगे थोड़ा सा बारी कटावा हरा धनिया अब हम डाल देंगे मैगी मसाला यहां पर हमने छोटा आदा चमच के असपास नमक भी डाल दिया है और छोटा आदा चमच के असपास लाल मेच पाउडर भी डाल दिया है अब हमारी मसाला मेगी बिल्कुल रेडी है देखिए लगबग हमने दो मिनिट इसको पका भी लिया है और ये बहुत ही यम्मी लग रही है खुश्पू भी बहुत बढ़िया आ रही है आईए सर्फ कर देते हैं मासाला मैगी बिल्कल रेडीो और हमने सर्फ भी सकैने से में मरें अफ़े lo Ellie G इस पर चीज भी डीड़ा सकते हैं तो मासाला मैगी बनाएं टेस्ट करें और अपने हमने कमेंट शेयर करें धैंक यू thank you so much have a nice day